हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम लोग देखेंगे replacement therapy of electrolytes, for electrolytes या ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स, या फिर ये भी बोल सकते हैं electrolytes used for replacement therapy. कि हम लोग इलेक्ट्रोलाइट्स जो आयंस हमारी बॉडी में प्रेजेंट है, जैसे हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर्स में देखा था कि हमारी बॉडी में आयंस प्रेजेंट होते हैं तो वो कई बार उनकी डिफिशियंसी हो जाती है तो उन्हें किस तरह से रिप्लेस करा जाता है। जैसे कि आप लोगों को पता है, हमने प्रीवियस लेक्चर में देखा है कि हमारे बॉडी में कुछ आयंस है, कुछ इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, है ना, आयंस इलेक्ट्रोलाइट्स प्रेजेंट होते हैं और इन आयंस का हमारे बॉडी में अलग अलग रोल है। ठीक, सभी आयंस का अपने बॉडी में अलग अलग रोल है। हमने आयंस भी देखे थे कि कौन कौन से आयंस हमारी बॉडी में प्रेजेंट है। जैसे कुछ आयंस जो रहते हैं वो क्या करते हैं, मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करने का काम करते हैं, और कुछ आयंस क्या करते हैं जो कि जैसे कि कुछ आयन जैसे लाइक कैल्शियम, कैल्शियम कहाँ प्रेजेंट होता है, बोन में प्रेजेंट होता है। जैसे सोडियम, सोडियम कहाँ प्रेजेंट होता है, सोडियम क्या काम करता है, सिग्नलिंग पास, सिग्नल को पास करने का काम करता है, है ना, पास करने में हेल्प करता है। जैसे कई बार ऐसा होता है कि कई हमारी बॉडी एक्सट्रीम डायरिया को फेस करती है, मतलब जैसे एक्सट्रीम डायरिया मतलब क्या होता है, जैसे वॉमिटिंग ज़्यादा होना या लूज़ मोशन हो जाना, है ना। और ये अधिकतर चीज़ें कब होती है, गर्मियों में आप लोग देखते होंगे, कई कई बार गर्मियों में अधिकतर लोगों को डायरिया हो जाता है, वॉमिटिंग होने लगती है, उनका पेट खराब होता है। तो उस वजह से क्या होता है, जो हमारे आयंस उस टाइम क्या हो जाता है, हमारी वाटर डिफिशियंसी हो जाती है हमारी बॉडी में, है ना। कई बार होता है कि लोगों को बीपी लो हो जाता है, बीपी लो हो जाता है तो हम लोग उन्हें ओआरएस देते हैं। ओआरएस क्या करता है, रिप्लेसमेंट करता है, जो हमारी बॉडी में जो आयंस चले गए हैं हमारी बॉडी से उसे क्या करता है, वापस रिप्लेस करने का काम करता है, मतलब वापस उस आयंस को हमारी बॉडी में डालता है। जैसे डायरिया हो जाता है, डायरिया आप सभी जान, आप सभी को पता है कि डायरिया क्या होता है, मतलब डायरिया में क्या होता है, वॉमिटिंग होती है, लूज़ मोशन लगना, है ना, लूज़ मोशन होता है। जब लूज़ मोशन या वॉमिटिंग होती है तो हमारी बॉडी में बहुत सारे आयंस और वाटर का लॉस हो जाता है। क्या हो जाता है, वाटर का लॉस हो जाता है। जैसे मैंने आपको पहले के लेक्चर्स में बताया था कि क्या होता है कि वॉमिट वाटर जो हमारे बॉडी फ्लूइड होता है वो हमारी बॉडी में प्रेजेंट होता है और उसी वजह से हमारी बॉडी फ्लूइड की वजह से ही ऑर्गन्स वर्क कर पाते हैं, है ना। तो और हमारी जो बॉडी है वो एट्टी परसेंट किससे बनी होती है, वाटर से बनी होती है, है ना। तो हमारी बॉडी से बहुत सारे आयंस और वाटर का लॉस हो जाता है, जिससे जैसे हमने पहले के लेक्चर्स में देखा था कि हमारी बॉडी का कितना पार्ट है, एट्टी परसेंट पार्ट किससे बना होता है, वाटर से बना होता है।
और उसमें इलेक्ट्रोलाइट्स प्रेजेंट होते हैं। वाटर में क्या इलेक्ट्रोलाइट्स प्रेजेंट है। अगर आपको वॉमिटिंग या लूज मोशन होता है तो आपको क्या हो जाती है, वीकनेस आ जाती है, है ना। जैसे कई बार होता है वॉमिटिंग हो जाती है या लूज मोशन होता है तो वीकनेस आ जाती है। क्यों? क्योंकि हमारी बॉडी में से वाटर लॉस हो रहा है। वाटर क्योंकि हमारी बॉडी के जो पार्ट्स है, है ना, जो हमारी बॉडी के पार्ट्स या ऑर्गन्स बोल सकते हैं, ऑर्गन्स किसकी वजह से वर्क करते हैं, फ्लूइड की वजह से वर्क करते हैं। फ्लूइड में क्या प्रेजेंट होता है, आयंस प्रेजेंट होता है। तो अब जो आयंस है, इलेक्ट्रोलाइट्स है, उनका क्या हो जाता है, कंसंट्रेशन कम हो जाता है। अब हमारी बॉडी में आयंस का कंसंट्रेशन कम हो गया तो उन्हें वापस से हमारी बॉडी में आयंस को लाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, आयंस बाहर से लेने पड़ते हैं। तो हम लोग क्या लेते हैं, उसे, उन्हें किस फॉर्म में लेते हैं, तो हम उन्हें सॉल्ट के फॉर्म में लेते हैं। किस फॉर्म में लेते हैं, सॉल्ट के फॉर्म में। जैसे वॉमिटिंग होती है तो डॉक्टर हमें ओ आर एस का घोल देते हैं, बी पी लो हो जाता है तो हमें ओ आर एस का घोल देते हैं, है ना। और ग्लूकोज, ग्लूकॉन डी देते हैं कि आप ग्लूकॉन डी लो तो आपको एनर्जी मिलेगी। ये सब क्या होता है, ये सब हो, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, रिप्लेसमेंट थेरेपी। अगर आयन का कंसंट्रेशन कम हो जाता है तो हम लोग बाहर से हमारी बॉडी में आयंस को ऐड करते हैं, मतलब बाहर से लेते हैं। किस फॉर्म में लेते हैं हम आयंस को, सॉल्ट के फॉर्म में। आपको मैंने बताया था सॉल्ट क्या होता है, एसिड और बेस का। अगर हमने एसिड की रिएक्शन, एसिड की रिएक्शन बेस के साथ करवाई तो क्या बन जाता है, सॉल्ट बन जाता है, सॉल्ट और वाटर बनता है। तो हम क्या करते हैं, सॉल्ट फॉर्म का फॉर्मेशन करते हैं और फिर उसे हमारी बॉडी में ऐड करते हैं, और उस वजह से क्या हो जाता है, हमारी बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट्स का फुलफिल हो जाते हैं, है ना। फुलफिल करने के लिए हम लोग उन्हें यूज़ करते हैं। अब इन्हीं को हम लोग किस फॉर्म में लेते हैं, ओ आर एस के फॉर्म में लेते हैं या फिर नमक शक्कर का घोल भी लिया जाता है। तो उसकी वजह से भी क्या होता है कि एन ए सी एल की का जो लेवल है वो क्या हो जाता है, मेंटेन रहता है। तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, electrolyte used for replacement therapy. जैसे आपको वीकनेस आ जाती है, कई बार ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन मतलब उसका कम हो जाता है, आयंस का बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन कम हो जाता है, बहुत ज़्यादा उसका लॉस हो जाता है हमारी बॉडी में से। तो हम लोग कई बार, कई बार आप लोग देखते होंगे कि इंसान चल भी नहीं पाता है, उसे चक्कर आने लग जाते हैं, तो हम लोग उन्हें क्या करते हैं, बॉटल चढ़ाते हैं, है ना। तो उसी चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, रिप्लेसमेंट थेरेपी। ठीक, The basic objective of replacement therapy is to restore the volume and composition of the body fluid to normal ones. Same वही चीज़ है कि यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, रिस्टोर कर रहे हैं volume and composition of body fluid का। क्या कर रहे हैं, उन्हें रिस्टोर करते हैं। सेम वही मैंने अभी आपको बताया, आयंस को रिस्टोर करना। जैसे हमारी बॉडी से आयंस कम हो गए हैं, उनका कंसंट्रेशन कम हो गया है, उसे फिर से हमारी बॉडी में उतना कंसंट्रेशन लाने के लिए जितना हमें ज़रूरी है हमारी बॉडी में, उतना लाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, रिस्टोर करना पड़ता है। उसे हम लोग क्या बोलते हैं, रिप्लेसमेंट थेरेपी बोलते हैं। ठीक। The ionic, osmotic and pH balance in the body is maintained by various regulatory mechanism, but when it get disturbed, it is corrected by external administration of electrolytes. It is known as replacement therapy. For this purpose, some electrolytes are employed. देखो इसमें वही चीज़ बताइए, जैसे आयोनिक, ऑस्मोटिक, पीएच बैलेंस के लिए हमें बॉडी में क्या करना पड़ता है, इलेक्ट्रोलाइट्स को बैलेंस करके रखना पड़ता है, रेगुलर उसे मेंटेन करके रखता है। उसी वजह से क्या होता है, हमारे बॉडी के जो ऑर्गन्स होते हैं, जैसे हार्ट पंप कर पाता है, बोन में कैल्शियम लेवल अगर कम हो गया तो वो क्या हो जाएगी, वो तो बोन क्या क्यों स्ट्रांग होती है, किस वजह से स्ट्रांग होती है, क्योंकि उसमें कैल्शियम प्रेजेंट होता है। अगर उसमें से कैल्शियम लेवल कम हो जाता है तो हमारी बोन तो लूज़ होने लगती है, मतलब जैसे उसमें से कैल्शियम लेवल कम हो जाएगा तो वो क्या हो जाएगी, कई बार बोलते हैं आपकी बॉडी में मतलब बोन में कैल्शियम लेवल कम हो गया है, इस वजह से आपको दर्द हो रहा है, या फिर आपकी मतलब कई बार होता है, है ना, बोन डिफिशियंसी जब डिसीज हो जाती है तो उसमें आप लोग पढ़ोगे आगे, है ना, तो वही सब चीज़ें होती है। जैसे सोडियम का सोडियम का लेवल कम हो गया तो उसकी वजह से क्या होगा, सिग्नल पास नहीं हो पाएँगे, वो सिग्नल नहीं पास कर पाएगा, तो ये सब चीज़ें होती है, तो उसे क मेंटेन रखना पड़ता है। तो अगर हमारी बॉडी में आयंस की डिफिशियंसी हो गई है, आयंस की कमी हो गई है, तो हम लोग उसे रिस्टोर करते हैं, वापस से बाहर से बॉडी में हम आयंस को ऐड करते हैं और उस थेरेपी को हम लोग क्या बोलते हैं, replacement therapy. Electrolytes for replacement, used for replacement therapy. अब replacement therapy is classified as follow: sodium replacement, potassium replacement, calcium replacement. कितने टाइप के हैं, सोडियम, पोटेशियम और कैल्शियम। अब देखो यहाँ पे अभी हम लोगों ने क्या देखा, electrolytes used in replacement therapy की क्यों यूज़ करते हैं, ये आपको मैंने डेफिनेशन बता दी, कैसे करते हैं ये मैंने बता दिया, किस वजह से करते हैं ये मैंने बता दिया। अब हम लोग क्या देखेंगे, जैसे मैंने आपको पहले बताया था, हम स्टार लगी हुई जो ड्रग है उसके बारे में डीप में पढ़ेंगे। तो सोडियम क्लोराइड के बारे में हम लोग सबसे पहले देखेंगे। अब sodium chloride, potassium chloride, calcium gluconate, O R S oral rehydration salt, इन सब के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। ठीक, तो हम लोग सबसे पहले किसके बारे में, सोडियम रिप्लेसमेंट। अगर सोडियम रिप्लेसमेंट होता है तो हम लोग क्या करते हैं, सोडियम की डिफिशियंसी हो जाती है तो क्या करते हैं, तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे सोडियम क्लोराइड का फॉर्मूला क्या है। सोडियम क्लोराइड, सोडियम का फॉर्मूला क्या है, एन ए, और क्लोराइड का है क्या है, सी एल। तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, sodium chloride, N A C L. इसका मॉलिकुलर वेट होता है fifty eight point forty four या फोर्टी फाइव है ना, fifty eight point forty four. अब इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या है, मतलब क्या है, तो it contains no added substances, मतलब इसमें सोडियम क्लोराइड में सिर्फ अगर हम लोग लेते हैं तो सिर्फ सोडियम क्लोराइड ही प्रेजेंट रहता है, अदर सब्सटेंस प्रेजेंट नहीं रहता है। ठीक, sodium chloride contain not less than 99.5% of NaCl and not more than hundred and point hundred point five percent calculated with reference to the substance dried to constant weight at 130 degree Celsius. देखो सोडियम क्लोराइड जो सॉल्यूशन है वो कितने परसेंट होता है, नॉट लेस देन कितना होना चाहिए, not less than 99.5%, इससे कम नहीं होना चाहिए और 100.5% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और ये कितने टेम्परेचर पे ड्राइड होती है, 130 डिग्री सेल्सियस पे ये ड्राई हो जाते हैं। ठीक, प्रॉपर्टीज़, अब इसकी क्या प्रॉपर्टीज़ है सोडियम क्लोराइड की, it occurs as colourless cubic crystal. अब देखो हमारी जो ड्रग रहती है या हमारा जो पाउडर होता है वो दो फॉर्म में रहता है। ठीक है, जो हमारा पाउडर हम लोग लेबोरेटरी मतलब जो हम लोग मेडिसिन्स बनाने के लिए या हमारी जो ड्रग होती है, है ना, जैसे पैरासीटामोल, एस्प्रिन, ये सब दो फॉर्म में रहती है। पाउडर कितने फॉर्म में रहता है, दो फॉर्म में रहता है। एक होता है, देखो पाउडर दो तरह का होता है, एक होता है क्रिस्टलाइन, क्या होता है क्रिस्टलाइन, और एक होता है एमॉर्फस। एमॉर्फस क्रिस्टलाइन जो पाउडर होता है वो क्या करता है, शाइनी पाउडर होता है। ठीक है, उसमें क्रिस्टल्स प्रेजेंट होते हैं और उससे हम लोग क्या बोलते हैं, क्रिस्टलाइन पाउडर। और एमॉर्फस पाउडर मतलब जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि जैसे चूना है ना, वो क्या हो जाता है, वो एमॉर्फस पाउडर मतलब एकदम से सिर्फ उसको ऐसे लेंगे तो आपके हाथों पे भी वो ऐसे दरदरा सा लगेगा, है ना, और मतलब एमॉर्फस उसे हम लोग क्या बोलते हैं, एमॉर्फस फॉर्म। ठीक, तो जो हमारा सब्सटेंस है वो क्या है, it occurs as colourless. Colourless substance है मतलब उसमें क्या है, वाइट कलर का है, ठीक, उसमें कोई कलर नहीं है, है ना। कई बार हमारे जो सब्सटेंस होता है कोई ब्राउन कलर का होता है, कोई ब्लैक कलर का होता है, तो ये क्या है, कलरलेस मतलब वाइट। और एज वाइट क्रिस्टलाइन पाउडर, क्या है ये, क्यूबिक क्रिस्टल्स होते प्रेजेंट होते हैं, having saline taste. Freely soluble in water. Freely soluble मतलब कि जिससे आप ट्रांसपेरेंट हो, जैसे अगर आपने उसमें जो हमारा एन ए सी एल है वो आपने अगर वाटर में डिज़ोल्व करा है ना, वाटर में ऐड करा, तो अगर आपने उसे डिज़ोल्व कर दिया पूरी तरह से तो आप इधर से उधर उस सॉल्यूशन में से इधर से उधर देख सकते हो। वो क्या होना चाहिए, ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, फ्रीली सॉल्यूबल, कि पूरी तरह से सॉल्यूबल। इसकी भी रेंजेस होती है कि फ्रीली सॉल्यूबल, पार्शियली सॉल्यूबल, ये सब रेंज होती है, ठीक है। तो आप लोग बस इतना याद रखो, फ्रीली सॉल्यूबल मतलब पूरी तरह से सॉल्यूबल, उससे हम लोग आर से पार देख सकते हैं उस सॉल्यूशन में से। Then partially insoluble in ethanol. Partially insoluble मतलब थोड़ा सा सॉल्यूबल, टर्बिडिटी, जैसे हम लोगों ने लिमिट टेस्ट में देखा था, टर्बिडिटी थोड़ा सॉल्यूबल होता है पूरा सब्सटेंस, बट थोड़े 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 से ऐसे पार्टिकल्स उसमें सॉल्यूशन में रहते हैं, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, पार्शियली इनसॉल्यूबल। किस में होता है ये पार्शियली इनसॉल्यूबल, इथेनॉल में। It gives characteristics reaction of sodium chloride ions. ये कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन देते हैं सोडियम क्लोराइड आयंस के साथ। It is a salt present in extra cellular fluid. ये एक सॉल्ट फॉर्म प्रेजेंट हो, सॉल्ट फॉर्म में प्रेजेंट होता है एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में, और ये कितने परसेंट होना चाहिए ये सभी को पता है, point nine percent weight by volume solution of N A C L is isotonic with serum. ठीक, अब हम इसे डीप में इसकी प्रॉपर्टी देखो। आज हम लोगों ने क्या देखा, हमारा फर्स्ट क्या है, सोडियम रिप्लेसमेंट, तो उसमें फर्स्ट है क्या है हमारा, सोडियम क्लोराइड, उसका फॉर्मूला देखा, मॉलिकुलर वेट देखा, फिर उसके बाद में उसकी प्रॉपर्टीज़ देखी कि कितने क्या उसका कलर क्या है, कौन सा फॉर्म में, क्रिस्टलाइन है या एमॉर्फस है, तो ये क्या है, क्रिस्टलाइन फॉर्म में प्रेजेंट रहता है। अब ये किसमें सॉल्यूबल है, किसमें नहीं है, कई बार आपने देखा होगा N A C L solution जो रहता है वो हम किसमें सॉल्यूबल करते हैं, वाटर में करते हैं, है ना। तो ये वाटर में फ्रीली सॉल्यूबल है, पूरी तरह से सॉल्यूबल है, बट इथेनॉल में नहीं है। फिर उसके बाद में हमने देखा कि इसमें कौन कौन से रिएक्शन है, ये इसमें ये सॉल्ट की तरह एक्ट करता है और कितने होना चाहिए, कितने परसेंट, कितना कंसंट्रेशन होना चाहिए, तो point nine percent weight by volume solution होना चाहिए, तो उससे हम लोग क्या बोलते हैं, आइसोटोनिक सॉल्यूशन। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग देखेंगे इसकी प्रिपरेशन, इंजेक्शन किस तरह से प्रिपेयर करा जाता है, है ना। अब आपको ये तो समझ में आ गया रिप्लेसमेंट थेरेपी क्या होती है। अगर हमारी बॉडी में से कोई भी आयंस का लॉस हो जाता है, है ना, अगर हमारी बॉडी में से कोई भी आयंस का लॉस हो जाता है तो उन्हें रिप्लेस करने के लिए उन्हें फिर से हमारी बॉडी में उनके जो, जैसे कि फिफ्टी एम एल हमारी बॉडी में प्रेजेंट होना चाहिए। अब वो क्या होगा, इसमें से फाइव एम एल कम हो गया। अब इस फाइव एम एल को हमें फिर से हमारी बॉडी में लाना है, तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, replacement therapy. Electrolyte used for replacement therapy. Now thank you.